Hello everyone, today we are coming back with our lecture number 6 of the 8051 microcontroller. So हमने Microcontroller का 8051 स्टार्ट किया था, तो इसमें क्या हमारा लेक्चर नंबर 6 है। तो इसमें हम लोग क्या देखने वाले हैं आज, एक मेन टॉपिक है examining RS232 handshaking. तो लास्ट में हमने कई बार देखा था कि RS232 क्या होता है और हैंडशेकिंग मोड हमें पता है, ओके। तो वो चीज़ है कि पैरेलली डेटा हम लोग वहाँ पे ट्रांसफ़र करते हैं, okay, RS232। Then, uh, signals यहाँ पे and 8051 connection to RS232, वो भी चीज़ देखना है हमें, ओके, कि कैसे कनेक्शन किया जाते हैं RS232 में। और फिर और एक चीज़ है इसमें मैक्स 232 भी होगा, ओके। सो अभी आगे देखते हैं। फर्स्ट देखो क्या है, examining RS232 R signals, okay, ये हमारा मेन टॉपिक है। तो उसमें देखो पहला पॉइंट क्या है, to ensure fast and reliable data transmission between two devices the data transfer must be coordinated. तो पहले तो हमें ये श्योर कर लेना है कि data transfer fast and reliably हो रहा है, ओके, और दोनों डिवाइसेस के बीच में, एंड वो कोऑर्डिनेटेड है, मतलब दोनों तरह से कोऑर्डिनेशन ठीक है, मतलब यहाँ से जितना जा रहा है उतना ही वहाँ पे रिसीव भी हो रहा है, और, और दोनों को भी मालूम है कि कितना क्या हो रहा है, ओके, मॉनिटरिंग हो रहा है, मतलब प्रॉपर मॉनिटरिंग। देन सेकेंड क्या है, just as in the case of printer, because the receiving device in serial data communication may have no room for the data, there must be a way to inform the sender to stop sending data. Okay, मतलब जैसा प्रिंटर में होता है वैसा ही, मतलब यहाँ पे कोई भी ऐसी डेटा स्टोरिंग के लिए कुछ ऐसी जगह नहीं है, ओके। क्या होगा कि रिसीवर को, सेंडर को ऐसे बताना पड़ेगा कि वहाँ पे डेटा स्टॉप कर दीजिए ऐसा, ओके ना, स्टॉप करने के लिए वहाँ पे कोई स्टोर करने के लिए जगह नहीं है, ओके, वो तुरंत वहाँ पे आउटपुट पे दिखाना पड़ेगा उसको। देन नेक्स्ट क्या है, many of the pins of RS232 connector are used for handshaking signals. तो हैंडशेकिंग सिग्नल्स के लिए भी यूज़ किया जाता है। हैंडशेकिंग सिग्नल्स मतलब क्या होता है, एक दूसरे की तरफ ट्रांसफ़र किया जाता है वो। Then their descriptions are provided below only as a reference and they can be bypassed since they are not supported by the 8051 UART chip. Okay, तो ये एक्चुअल में 8051 के UART चिप से सपोर्ट नहीं करता। UART मतलब कौन सा, जो असिंक्रोनस ट्रांसफ़र के लिए था वो। तो नीचे कुछ यहाँ पे डिस्क्रिप्शन दिए गए, वो देखते हैं, मतलब RS232 के जो पिन्स थे ना उसमें के कुछ पिन्स का डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दिए गए।
देखते हैं आगे आगे। तो पहला पिन देखो क्या है, D T R, that is a data terminal ready. तो ये एक्चुअल में क्या काम करता है, ओके, रेडी मतलब ये तो एक्चुअल में रेडी होता है, ओके, डेटा ट्रांसफरिंग के लिए। तो ये कैसे है देखो, when a terminal for a P C COM port is turn on, मतलब जब क्या पीसी का जो टर्मिनल है वो जब भी टर्न ऑन हो जाएगा, after going through a self test, मतलब खुद का एक पहले टेस्ट कर लेगा वो, it sends out signal D T R, okay, मतलब डेटा टर्मिनल रेडी ऐसा एक सिग्नल वो इंडिकेट करेगा, पहले दे देगा, ओके, सेंड करेगा वो signal to indicate that it, it is ready for communication, मतलब कम्युनिकेशन के लिए रेडी है ऐसा उससे बता, उससे इंडिकेट किया जाएगा। If there is something wrong with the COM port, मतलब कॉम पोर्ट के साथ कुछ भी रॉन्ग हुआ, this signal will not be activated, तभी ये सिग्नल एक्टिवेट नहीं होगा, मतलब कोई भी कम्युनिकेशन नहीं होगा। This is an active low signal, actual में एक्टिव लो सिग्नल है, ओके, डी टी आर के ऊपर ऐसा बार रहेगा, फिर एक्टिव लो है तो। And can be use to inform the modem that the computer is alive and kicking, मतलब ये मॉडेम को एक्चुअल में बताता है कि कंप्यूटर अभी क्या है, अलाइव एंड किकिंग, मतलब ये एक्चुअल में वर्किंग कर रहा है properly. This is an output pin from D T P C COM port and and input to the modem, मतलब ये क्या है एक्चुअल में डी टी से ये आउटपुट पिन है, ओके, डी टी का मतलब क्या, डेटा टर्मिनल इक्विपमेंट का, और ये इनपुट पिन किसका है, मॉडेम का ये इनपुट पिन है। देन नेक्स्ट क्या है, और एक वो क्या है, D S R. D S R actual में क्या है, स्टैंड करता है डेटा सेट रेडी, मतलब क्या है, when D C that is a modem, okay, D C मतलब मॉडेम का, मतलब हमने भी देखा था डेटा कम्युनिकेशन इक्विपमेंट, वो लास्ट में देखा था ना, कम्युनिकेशन क्लासीफाई किया गया था लास्ट लेक्चर में, उसमें डी सी मतलब वो मॉडेम है, वो जब भी ऑन हो जाएगा and has gone through the self test, उसका भी सेल्फ टेस्ट होगा, then it utter it asserts D, D S R to indicate that it is ready to communicate. फिर ये क्या करेगा, हाँ, डी एस आर को असर्ट करेगा, मतलब क्या करेगा, इंडिकेट करेगा कि वो रेडी है ऐसा काम करने के लिए, data set ready. Thus it is an output from the modem, okay. तो ये एक्चुअल में हमारा डी टी आर क्या था, आउटपुट था, इनपुट था मॉडेम का, ये एक्चुअल में आउटपुट है, मॉडेम से आउटपुट आ रहा है, और इनपुट कहाँ पे, डी टी ई को ये इनपुट है, मतलब पी सी को, ये एक्चुअल में इनपुट है, ओके। तो इस तरह से इसको डी सी और डी टी ई में इसको क्लासीफाई किया गया है, okay. This is an active low signal, मैं मतलब ये क्या है एक्चुअल में, ये भी एक्टिव लो सिग्नल है, मतलब इसके ऊपर भी बार रहेगा, जैसे डी टी आर के ऊपर था वैसे डी एस आर के ऊपर भी एक बार रहेगा, ओके। देन नेक्स्ट क्या है, Hmm. Then if for any reason the modem cannot make a connection to the telephone, अगर किसी भी रीज़न की वजह से मॉडेम अगर टेलीफोन के साथ कनेक्शन नहीं कर पा रहा है, दिस सिग्नल रिमेन्स इनएक्टिव, ये सिग्नल्स ऐसे इनएक्टिव रहेंगे, indicating to the PC terminal that it cannot accept और सेंड डेटा। तो ये इंडिकेट एक्चुअल में क्या करेगा कि ये किसी भी तरह का डेटा एक्सेप्ट और सेंड नहीं कर सकता, एक्सेप्ट या फिर सेंड नहीं कर सकता। देन नेक्स्ट देखो क्या है, R T S. R T S का मीनिंग क्या है, मतलब क्या है full form, request to send. Okay, when the D T devices such as P C, मतलब जो हमारे डेटा टर्मिनल के डिवाइसेस है, मतलब हमारा पी सी है, has a byte to transmit, मतलब उसके पास कुछ डेटा है जो उसको ट्रांसमिट करना है। इट असर्ट्स आर टी एस, मतलब वो एक्चुअल में रिक्वेस्ट करता है R T S through to signal the modem that, modem को मतलब रिक्वेस्ट करेगा that it has a byte of data to transmit, मतलब उसके पास डेटा है ऐसा वो बत-, उसको रिक्वेस्ट करेगा। R T S is an active low output from the D T, okay, मतलब पीसी के थ्रू ऐसा एक आउटपुट आएगा, उसको आर टी बोलते हैं, एंड वो एक्चुअल में इनपुट रहेगा मॉडेम के लिए। देन नेक्स्ट देखते हैं C T S, clear to send, मतलब ये क्या है, in response to R T S. अगर आर टी एस आ जाता है रिक्वेस्ट टू सेंड, तो उसको क्लियर करने का काम, ओके, सी टी एस का। When the modem has the room for storing the data, मतलब मॉडेम के पास अगर डेटा रिसीव करने के लिए, स्टोर करने के लिए कुछ है, it sends out signal C T S, फिर वो सी टी एस सिग्नल दे देता है पी सी को, मतलब डी टी ई को, to indicate that it can receive the data now, कि ऐसा इंडिकेट करने के लिए कि अभी हम डेटा ले सकते हैं, सेंड करो ऐसा। This input signal to the D T is used by the D T to transmit, start transmission, transmission start करने के लिए डेटा यूज़ किया जाता है। देन नेक्स्ट क्या है, डी सी डी, मतलब इसको कैरियर डिटेक्ट भी बोलते हैं या फिर इसको बोला जाता है data carrier detect. Okay, the modem assert signal D C D to inform the D T E that a valid carrier has been detected. मतलब वो पीसी को ऐसे बताता है मॉडेम कि यहाँ पे हमें एक वैलिड ऐसा कैरियर मिल गया कि जिसके थ्रू हम डेटा ट्रांसफर कर सकते हैं, and that contact between it, और उसका कॉन्टैक्ट बताता है, and the other modem is established. Therefore D C D is an output from the modem and an input to the PC. तो ये क्या है, आउटपुट है मॉडेम के लिए, बट ये इनपुट क्या है, पीसी के लिए इनपुट है। ओके, क्योंकि मॉडेम से, मॉडेम से लेके पीसी के पास जा रहा है ना। देन, देन नेक्स्ट क्या है, आ रहा है, ये इंपॉर्टेंट है बहुत, रिंग इंडिकेटर बोलते हैं इसको। And output from the modem, मतलब मॉडेम से जो आउटपुट आ रहा है, and an input from to a PC, PC तक जा रहा है वो, indicates that the telephone is ringing. Actually क्या बता रहा है कि टेलीफोन यहाँ पे रिंग कर रहा है। Okay, it goes on and off in synchronization with the ringing sound of the six handshake signals. ये मतलब ऑन ऑफ होते रहता है। This is the least often used due to the fact that modems take care of answering the phone.
This is least often used, okay ना, बहुत कम यूज़ किया जाता है due to fact that modems take care of answering the phone, क्योंकि मॉडेम वहाँ पे कंटिन्यू आंसरिंग किया जाता है। However if the PC is in charge of answering the phone, this signal can be used. अगर पीसी वहाँ पे आंसरिंग का काम कर रहा होगा मॉडेम की जगह पे, तभी ये सिग्नल का मोस्टली यूज़ किया जाता है। ओके, अभी नेक्स्ट देखते हैं। हाँ, इसमें भी एक पॉइंट लिखा हुआ है, देखो क्या है, लास्ट पॉइंट है। तो इतने सब हमने डिस्क्रिप्शन देखे, तो उसमें क्या बताया गया कि PC and modem communication can be summarised as a follows. मतलब क्या, पीसी और मॉडेम का देखो कम्युनिकेशन बताया। While signals DTR and DSR are used by the PC and modem respectively to indicate that they are alive and well. Okay, DTR और डीएसआर एक्चुअली क्या बता रहे हैं कि पीसी एक्चुअल में वर्किंग कर रहा है कि नहीं। Okay, it is RTS and well, it is RTS and CTS, मतलब जो रिक्वेस्ट टू सेंड और क्लियर टू सेंड था वो, that actually control the flow of data. तो एक्चुअली वो क्या है, डेटा फ्लो के यहाँ पे रिप्रेजेंट करता है। When the PC wants to send data, okay, यहाँ पे लिखा है when the PC wants to send data asserts and in response if the modem is ready to accept the data, it sends back CTS. Okay, तो पहले आरटीएस आता है फिर सीटीएस आता है। If for lack of room, अगर हमारे पास स्टोरिंग करने का जगह नहीं है, modem does not activate CTS, तो, तो वो सीटीएस को एक्टिवेट नहीं करेगा। The PC will assert DTR and try again. RTS and CTS are also refer to as a hardware control flow. Okay, तो आरटीएस और ये सीटीएस है उनको भी हार्डवेयर कंट्रोल फ्लो सिग्नल्स बोला जाता है। ओके, एक्चुअली में सिग्नल हो गया है। ओके, तो नेक्स्ट क्या है, दिस कंक्लूड्स। ओके, इसके बाद कंक्लूजन लिखा हुआ है, this conclude the description of the most important pins of RS232 hand signals plus TXD, RXD and ground. Ground is also refer to as a signal ground. Okay, तो इन सबको मोस्ट इंपॉर्टेंट पिन्स बोला गया है। देन नेक्स्ट क्या है, आईबीएम पीसी और कंपेटेबल कॉम्पोर्ट्स। ओके, इसका भी एक छोटा डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है आईबीएम पीसी का। IBM PC compatible computers based on एक का देखो 8086, 286, 386, 486 एंड पेंटियम इस पे बेस्ड है। Microprocessor normally have two COM ports. Okay, दो कॉम पोर्ट्स होंगे। Both COM ports have RS232 type connectors. Many PCs use one each of the DB two S and DB nine RS232 connectors. Okay, ये बताया गया। तो नेक्स्ट क्या है, तो COM ports are design to as COM one, COM two and At present time COM one is used for the mouse and COM two is available for devices such as modem. We can connect the 8051 serial port to the COM2 port of a PC for serial communication experiment. तो ये एक्चुअल में ये बताया कि कहाँ पे वो कनेक्ट हो सकता है। नेक्स्ट देखते हैं। तो देखो ये वाला 8051 Connection to RS232। तो अभी हमें ये देखना है कि RS232 में एक्चुअल में कहाँ कनेक्ट होता है। ओके, तो देखो क्या है, we know that the RS232 standard is not TTL compatible. Okay, वो एक्चुअल में TTL compatible है नहीं है। ओके, RS232 का, but therefore it requires a line driver. तो उसके लिए यहाँ पे एक लाइन ड्राइवर चाहिए जो एक्चुअल में डेटा सेंड वहाँ पे ट्रांसफर करने के लिए हमें हेल्प करेगा, such as MAX 232 chip. इसलिए मैक्स 232 चिप यहाँ पे यूज़ होता है to convert RS232 voltage levels to TTL levels and vice versa. Okay, ये ऐसे बताया गया। क्या बताया देखो, RXT and TXT pins in the 8051. The 8051 has two pins that are used specifically for transferring. Okay, जो दो पिन्स हैं रिसीविंग और ट्रांसफरिंग के लिए 8051 में जो एक्चुअल में यूज़ होते हैं। This two pins are called TXT and RXT. Okay, वही है जो ट्रांसफरिंग के लिए और रिसीविंग पर्पज़ के लिए यूज़ होता है, and are part of the port 3 group. Okay, port 3 group मतलब इसका पिन नंबर कितना है, P three point zero and P three point one. Then next क्या है, pin 11 of the 8051 P three point one is assigned to TXT pin, TXT and pin 10 P three point zero is designated as RXT. देख पिन 11 है और pin 10, pin 11 of the 8051 means P3.1 is assigned to TXT and pin 10 that is a P3.0 is designated as RXT. Okay, ये दोनों TXT and RXT, RXT के लिए यूज होता है। These pins are TTL compatible. ये दोनों पिन्स एक्चुअल में क्या है, TTL compatible है, and these therefore they require a line driver to make them RS232 compatible. इसलिए उसको RS232 compatible बनाने के लिए लाइन ड्राइवर की जरूरत पड़ती है। One such line driver, line driver is MAX 232. तो ऐसा कौन सा लाइन ड्राइवर है जो एक्चुअल में यूज़ होता है, तो वो है मैक्स 232।
ओके, तो MAX 232 chip actual में कैसे काम करता है वो भी हम लोग देखेंगे आगे। तो देखते हैं यहाँ पे मैक्स 232। ओके, तो मैक्स 232 देखें कैसा है। Since RS232 is not compatible to TTL, okay, जो आजकल के जो माइक्रो प्रोसेसर है, Microcontroller है, उसके साथ वो कंपेटेबल नहीं था RS232। So we need a line driver, तो इसलिए हमें लाइन ड्राइवर की ज़रूरत पड़ गई जो एक्चुअल में वोल्टेज कन्वर्टर का काम करेगा, to convert the RS232 signal to TTL voltage level. TTL voltage level तक वो कन्वर्ट करेगा RS232 के signals. So that will be acceptable to the 8051 TXD and RXD pin, जो हमारे 8051 के TXD और RXD जो ट्रांसफरिंग और रिसीविंग के लिए जो बिट्स पिन्स है उसके साथ कंपेटेबल होगा, उनके एक्सेप्टेबल होगा ऐसा। So one example of such converter is MAX 232। Okay, तो मेन एग्जांपल यहाँ पे क्या था उसका MAX 232, which is from Maxim corporation. Okay, इस कंपनी ने ये बनाया है Maxim corporation, Maxim dot I C dot com. Okay, इसका ये भी दिया गया Maxim I C dot com website बताई गई है। Then the MAX 232 converts the RS232 voltage levels to TTL voltage levels. तो मैक्स 232 है वो एक्चुअल में क्या करता है, कन्वर्ट करता है RS232 voltage levels को, किसमें, TTL voltage levels में, vice versa. One advantage of the MAX 232 chip is that it uses a plus 5 volt power source. Okay, MAX 232 का एक मेन एडवांटेज क्या है, वो एक्चुअल में क्या करता है, plus 5 volt power source को यूज़ करता है। Okay, which is same as the source voltage for the 8051। जो 8051 का सोर्स वोल्टेज है उतना ही वो एक्चुअल में यूज़ करता है मैक्स 232 चिप। Then next क्या है, in other words, uh, with a single plus 5 volt power supply we can power both the 8051 and MAX 232। मतलब सिंगल पावर सप्लाई यूज़ करके हम लोग दोनों भी हमारे पावर सप्लाईज है, uh, बोथ जितना भी 8051 भी है और मैक्स 232 है, दोनों को भी हम लोग उतना पावर सप्लाई यूज़ कर सकते हैं with no need for the dual power supplies. Okay, dual power supplies की भी ज़रूरत नहीं है, that are common in many older systems. Okay, so हम एक पावर सप्लाई पे भी दोनों का काम कर सकते हैं, मतलब 8051 और मैक्स 232 दोनों को भी यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, ड्यूल पावर सप्लाई की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी यहाँ पे, ये एक्चुअल में बताइए।
So plus five volt power supply हम we can use for both the 8051 and MAX 232। Then next क्या है, MAX 232 has a two sets of line drivers for transferring and receiving data. दो सेट्स है लाइन ड्राइवर के यहाँ पे जो ट्रांसफरिंग और रिसीविंग के लिए, मतलब टी एक्स डी और आर एक्स डी के लिए यूज़ कर रहे हैं। देखो यहाँ पे फिगर में दिखाया गया है, ये मैक्स 232 है कंप्लीट। इसमें क्या क्या दिख रहा है देखो यहाँ पे, और यहाँ पे कैपेसिटर है, यहाँ पे भी एक है, यहाँ पे दोनों साइड वो क्रिस्टल के काम कर रहा है एक्चुअल में। देन यहाँ पे देखो ये सब बफर की तरह, ठीक है, नॉट गेट है यहाँ पे, ओके। तो ये मैक्स 232 के पिन्स है, देखो हर एक पिन्स, पिन नंबरिंग जो दिया गया है ये सब पिन्स है उसके। <clears throat> यहाँ पे टी एक्स टी और आर एक्स टी पिन्स को ये मैक्स 232 यहाँ पे कनेक्टेड है, देखो 8051 और मैक्स 232 टी एक्स टी और आर एक्स टी पिन से कनेक्टेड है एक दूसरे को, जो एक्चुअल में डेटा ट्रांसफरिंग के लिए लाइन ड्राइवर का काम करेंगे। The line drivers used for T X T are called T one and T two. Okay, तो जो टी एक्स टी के लिए लाइन ड्राइवर यूज़ कर रहे हैं उसको कितना टी वन और टी टू ऐसे बोला जाता है। So this is all about the MAX 232 pins. तो ये एक्चुअल में मैक्स 232 का ये बेसिक स्ट्रक्चर था, जिसमें दिखाए गए पूरे पिंस वगैरह यहाँ पे दिखाए गए, सर्किट डायग्राम इसका कैसा रहता है अंदर से वो दिखाया गया। यहाँ पे एक ब्लॉक दिखाया गया, ब्लॉक डायग्राम क्यों कैसे कनेक्शन करता है। Okay, so this is all about the MAX 232। Okay, अभी नेक्स्ट देखते हैं, that is about our next, that is, तो ये है, हम्म, तो देखो यहाँ पे कुछ पॉइंट्स है। When line drivers for R X D are designed as R one and R two, मतलब जो आर एक्स डी का है, जैसा हमने टी एक्स डी का बताया कि टी वन टी टू है, वैसे आर एक्स डी का हम लोग डिजाइन कर सकते हैं आर वन आर टू का। Okay, in many application only one of each is used. Okay, most of application में कोई एक ही यूज करते हैं। So for example T one and R one are used together for T X D and R X D of the 8051, and the second set is left unused. तो जो सेकेंड सेट था जो टी टू है आर टू है वो एक्चुअली अनयूज्ड है। ओके, नेक्स्ट क्या है, नोटिस यहाँ पे बताया देखो क्या नोट करना बताया। In MAX 232 that the line driver has a design for T one in, okay, और T one out and T one out on pin numbers 11 and 14 respectively. यहाँ पे भी टी वन टी टू है, ओके, तो T one in and T one out ऐसा है।
The T one in pin, okay, is the T T L side. Okay, जो टी वन इन पिन है वो टी टी एल साइड है and is connected to T X T of the microcontroller, while T out is the T one out जो लिखा है ना वो एक्चुअल में क्या है, RS232 side है वो। ओके, ये एक्चुअल में क्या है, RS232 side है, ये वाला पिन है देखो, RS232 side है and that is connected to the R X T pin. Okay, वो एक्चुअल में क्या है, आर एक्स टी पिन के लिए कनेक्टेड है, तो ये RS232 D B connector. तो नेक्स्ट क्या है, the R I line driver has a designation of R one in and R one out on pin numbers 13 and 12 respectively. Okay, तो जो आर आई लाइन है, लाइन ड्राइवर, वो एक्चुअल में क्या है, आर वन इन और आउट, आर वन आउट जो पिन नंबर 13 और 12 है उस पर है एक्चुअल में। एंड द आर वन इन है वो पिन, उसका पिन नंबर कितना है, 13 है, and is the RS232 side. Okay, RS232 side में होगा वो, that is connected to the T X T pin of RS232 D B connector. तो वो RS232 के, अ, टी एक्स टी पिन को कनेक्ट होता है। एंड आर वन आउट जो है वो पिन नंबर 12 है, is the T T L side that is connected to the R X T pin of the microcontroller. तो वो आर एक्स टी पिन को कनेक्ट होता है Microcontroller के। मैक्स, अभी क्या नेक्स्ट क्या है, MAX 232 requires 4 capacitors. Okay, इसमें मैक्स 232 में 4 कैपेसिटर्स चाहिए और उनकी रेंज कितना है, देखो रेंज कितना है, 1 टू 20 माइक्रोफैराड। माइक्रो मतलब micro means ten raise to minus six farads. Okay, तो ये एक्चुअल में रेंज है। The most widely used value of these capacitors are is 22 mega microvolt farad. Okay, 22 microfarad mostly ये वैल्यू यूज की जाती है। ओके, देन नेक्स्ट क्या है, देखो मैक्स 232, तो एक्चुअल में क्या यूज़ किया, तो ये अभी लास्ट है हमारा। देखो अभी मैक्स 232 तो हो गया, लेकिन मैक्स 233 की ज़रूरत क्यों पड़ी? Okay, to save board space, board का जो स्पेस था वो सेव करने के लिए some designers use the MAX 233 chip from Maxim. Okay, Maxim corporation ने एक और एक चिप बनाई जिसका नाम है मैक्सिम 233, जो एक्चुअल में कम स्पेस लेती थी, इसलिए बे-, अगर बोर्ड का स्पेस बचाना है तो मैक्स 233 चिप यूज़ कर सकते हैं, जो एक्चुअल में मैक्सिम का ही, मैक्सिम कॉर्पोरेशन का ही है। The MAX 233 performs, uh, the same job as the MAX 232. Okay, MAX 232 जो, uh, जॉब परफॉर्म करती थी सेम वही उसका भी रोल वही है, but eliminates the need for capacitors. But ये जो कैपेसिटर थी उसकी ज़रूरत ये पूरी करते हैं। ओके, कैपेसिटर की ज़रूरत नहीं पड़ती यहाँ पे। मैक्स 232 Chip is much more expensive than the MAX two thirty two. मतलब टू थर्टी थ्री का ये डिसएडवांटेज है कि उसकी चिप बहुत एक्सपेंसिव है। Then notice that MAX two thirty three and MAX two thirty two are not pin compatible. ये दोनों, ये एक्चुअल में पिन कंपेटेबल है ही नहीं, ओके, क्योंकि मतलब मैक्स टू थर्टी थ्री के जो पिन्स है और इसके टू थर्टी टू, ओके, दोनों सेम नहीं है, इसलिए वो बोल रहे हैं कि ये कंपेटेबल नहीं है। So you cannot take a MAX two thirty two out of a board and replace it with a MAX two thirty three. मतलब हमने बोर्ड अगर बनाया मैक्स टू थर्टी टू के लिए और वहाँ से हमने मैक्स टू थर्टी टू का आईसी तुरंत निकाल लिया और वहाँ पे मैक्स टू थर्टी थ्री ज्वाइन कर दिया, तो वैसे नहीं चलेगा, ओके, ये अलाउड ही नहीं करेगा वो, ये सब फिर वो वहाँ पे वर्क नहीं कर पाएगा। यहाँ फिगर में दिखाई दिया है कि मैक्स टू थर्टी थ्री दिखाई दिया है, देखो इसमें किसी तरह के कैपेसिटर नहीं है। यहाँ पे कैपेसिटर पहले होते थे टू थर्टी टू में, यहाँ पे कैपेसिटर ही नहीं है। यहाँ पे क्रिस्टल पे भी नहीं, कुछ कुछ नहीं है। यहाँ पे चार कैपेसिटर मैक्स टू थर्टी टू में यहाँ पे चार ऐसे कैपेसिटर होते थे, लेकिन मैक्स टू थर्टी थ्री में कोई कैपेसिटर ही नहीं है, ओके। बाकी सेम पूरा स्ट्रक्चर सेम दिख रहा है, ओके। यहाँ पे टी एक्स टी और आर एक्स टी पिन्स यहाँ पे कनेक्टेड हो चुके हैं, ओके। तो ये एक्चुअल में हमारा स्ट्रक्चर है कौन सा, मैक्स टू थर्टी थ्री, ओके, जो एक्चुअल में मैक्स टू थर्टी टू जो ज़्यादा स्पेस लेता था उसके लिए एक ऐसी आईसी चिप बनाई गई कि जो कम स्पेस में वही मैक्स टू थर्टी टू का ही काम करे। और मेन इसमें क्या है, कैपेसिटर्स की ज़रूरत नहीं पड़ रही है ना इसमें, मेन वो भी एक चीज़ है कि ये वो चीज़ बचा रहा है, कैपेसिटर ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं पड़ रही है। Okay, so this is all about the, the RS232 and MAX 233, 32 and 33. Okay, so I hope you have cleared all these things about the today's lecture. So thank you very much.